अगर मैं तुमसे ये कहूँ कि Charlie Chaplin Indian origin के थे, ओह not just Charlie Chaplin बल्कि Pablo Picasso and the great musician Elvis Presley, and ये लिस्ट बहुत लंबी है, लेकिन इसके बारे में तुम अच्छे से समझना चाहते हो तो इस वीडियो को एंड तक देखना and subscribe the channel to never miss an update. तो चलो अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज से 1200 से 1500 साल पहले जब टर्किक इन्वेजन हुआ था तो वो लोग thousands of men and women को एज अ स्लेव यहाँ से लेके चले गए थे, जिसमें मोस्टली artisans थे, डांसर्स थे, musicians थे, इवन आर्किटेक्ट्स भी थे। In short people with some good skills. और वो लोग जब उन्हें सस्टेन नहीं कर पाए तो उन्हें फोर्सिबली West में भगा दिया और वो वापस नहीं आ सकते थे। अब यहाँ से कहानी शुरू होती है Romani की, जिन्हें Europe में Gypsies भी बुलाते हैं। अब Gypsies उन्हें इसलिए बुलाया जाता था कि पहले Europe को लगता था कि ये लोग इजिप्ट ओरिजिन के हैं। फिर ये लोग दुनिया के बहुत से कंट्रीज़ में जाके बस गए, बट इनका बहुत ज़्यादा persecution होता था and they were treated as untouchables. They were not allowed to have a passport, they were not allowed to settle down. And इनका persecution इतना ज़्यादा होता था कि बीच में ही बहुत सारे लोगों ने अपना religion चेंज कर लिया, बहुत लोगों ने अपनी आइडेंटिटी भी छुपा ली। ये लोग nomadic life जीते थे। इनफैक्ट इनके अंदर आज भी इतना डर है कि आज की जनरेशन भी ये एक्सेप्ट नहीं करती, ये एडमिट नहीं करती कि उनके एंसेस्टर्स Romani थे। बट ये कहानी मैं कोई ऐसे नहीं सुना रहा हूँ जो इधर उधर की कहानी हो। ये 2012 में एक Europe में एक्सपेरिमेंट हुआ था जिसमें ये जेनेटिकली प्रूव हुआ है कि 1500 साल पहले ये लोग North India से माइग्रेट हुए थे। इवन India में भी हमारी ex external affair minister late Sushma Swaraj, उन्होंने भी इस बारे में बात की है। इवन India में भी इस बारे में बहुत बात हुई है, बट इसका कोई सॉल्यूशन नहीं निकला। और अगर इनकी पॉपुलेशन देखें तो Europe Europe में ही इनकी 12 मिलियन से ज़्यादा की पॉपुलेशन है। And not just biologically, but अगर आप इनकी lifestyle देखोगे तो वो India से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है। जैसे कि France में एक Romani वर्जिन मैरी का स्टैचू है जिसे ये लोग कहते हैं Kaali Sara। इसे हर साल ये लोग ओशियन में डुबा के लाते हैं, which is so similar with the Kali Puja. और अगर हम Flamenco dance को देखेंगे which is Romani kind and it is quite similar to Kathak. वैसे तो ये लोग जहाँ जहाँ रहते हैं वहाँ का कल्चर और religion फॉलो करते हैं, बट उसके बाद भी बहुत सालों में इन्होंने अपना कल्चर को प्रिजर्व करके रखा हुआ है। कहते हैं इन 1200 साल में migration की वजह से इन्हें अपनी लैंग्वेज चेंज करनी पड़ी, बट अगर हम ध्यान से देखें तो इन 1200 साल में भी इनकी लैंग्वेज गुजराती, राजस्थानी और पंजाबी से काफ़ी ज़्यादा क्लोज। एंड ये फैक्ट बहुत कम लोगों को पता है, जब वर्ल्ड वॉर टू हुई थी और हिटलर ने ज्यूइश का persecution किया था तब उस बीच Romani भी थे and due to racism around 1 million Romanis भी मारे गए थे। But this is not the actual figure, it's just the approximation. तो ये छोटा सा ओवरव्यू था Romani के बारे में। अगर आपको भी कुछ पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना एंड वीडियो को लाइक करना मत भूलना।